जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी को बता दें SSC GD constable के लिए हम कंटिन्यू आप सभी के लिए क्लास करवा रहे हैं। तो स्पेशल क्लास यहाँ पे होने वाली है जीके की, जिसमें आपको टारगेट रखना है 25 में से 18। बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस को यहाँ पे ऐड किया गया और उम्मीद करता हूँ कि आप 25 में से 18 क्वेश्चन जरूर करेंगे, जिससे कि आप सभी का लेवल खुद आप चेक कर पाएंगे। तो सभी लोगों को आंसर देना है, देखते हैं कौन सबसे सही और सबसे ज़्यादा स्कोर यहाँ पे कर पाएगा। तो सभी लोग फटाफट से आंसर देते चलिएगा, देखेंगे सबसे सही आंसर कौन यहाँ पे दे पाएगा। साथ ही मैं आप सभी को बता दें कि अगर आप SSC GD या अन्य किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमें Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं। कल रात को 9 बजे और आपकी दिन में 3 बजे क्लास करवाई जाएंगी। इन सभी क्लासेस को अनलॉक करने के लिए जो हमारा कूपन कोड होगा वो आपको study for dreams आप सभी को कूपन कोड यूज़ करना होगा, तभी जाके आपकी जो क्लास होंगी वो अनलॉक होंगी। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप सभी क्लासेस को अनलॉक करवा सकते हैं। चलिए अब चलते हैं फटाफट से क्लास की तरफ। तो क्लास को सभी लोग शेयर कर दीजिएगा और क्लास अच्छी लगे तो क्लास को लाइक जरूर कर दें ताकि और भी सभी लोग क्लास में आ सकें। तो फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए और सभी लोग शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग क्लास में फटाफट से लाइव आ जाएं और अपनी जो क्लास है वो फटाफट से स्टार्ट हो पाए। शुभम उपाध्याय, जितने लोग जुड़ते जा रहे हैं सभी लोगों का स्वागत है और सभी लोग शेयर कर दीजिएगा ताकि अपनी क्लास फटाफट से स्टार्ट हो। यतीन, विनोद, सभी लोगों का स्वागत है। चलिए तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो जिसने शेयर कर दिया और जो भी लाइव आ गए बहुत अच्छी बात है, बाकी के नहीं आए तो सभी लोग आ जाएंगे। अभी अपनी क्लास की तरफ मूव करते हैं। तो पहले क्वेश्चन के साथ यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। स्वागत है सभी लोगों का। तो पहला प्रश्न आप सभी को दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस दिन विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो यहाँ पर विश्व हिंदी दिवस की बात की गई है, तो सभी लोग फटाफट से बताएंगे। देखते हैं कि सबसे सही उत्तर यहाँ पे कौन देगा। ऑप्शन आप सभी को दिए गए हैं, option number A, B, C और डी। फटाफट सभी लोग आंसर दीजिए। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है और हो सकता है कि परीक्षा में आप सभी से पूछ लिया जाए। तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे कि निम्नलिखित में से किस दिन विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। सभी लोगों को बिल्कुल सही आंसर देना, कोई भी बिल्कुल गलत आंसर नहीं देगा। फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड। कंटिन्यू देते रहिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा तो ताकि और भी सभी लोग कनेक्ट हो पाएँ। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने बहुत सही आंसर दिया, वेरी गुड। चलिए इसका सही आंसर दिया। साथ ही में बताइए कि जो अपना राष्ट्रीय हिंदी दिवस होता है वो कब मनाया जाता है। 10 जनवरी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जिसने भी 10 जनवरी आंसर दिया बिल्कुल सही उत्तर दिया। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस आप सभी का मनाया जाता है। और आप सभी को बता दें कि ये 10 जनवरी 1975 को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन जो था वो नागपुर में हुआ था। ये भी आप सभी को याद रखना है। और तब से इस इस दिन को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer. देखिए मैं पहले भी बता चुका हूँ, हिंदी में संधि वगैरह ऐसे ही आपके नहीं आते, केवल भाषा से संबंधित आपको हिंदी में पूछा जाता है। तो करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। इससे पहले आप सभी को बता दें कि Unacademy की तरफ से टॉप एजुकेटर बैच स्टार्ट हो रहा है आपका 3 नवंबर 2021 को। इसके लिए आप सभी लोग एनरोल करवा सकते हैं।
एनरोल करवाने के लिए जो हमारा कूपन कोड होगा study for dreams, ये सभी को यूज़ करना होगा, जिससे कि आप सभी को बेनिफिट मिल पाए और सभी लोग इसके लिए जाके एनरोल करवा पाएँ। तो एनरोल करवाने के लिए फटाफट से आप सभी को लिंक दे दिया गया, सभी लोग एनरोल करने के लिए लिंक पे जाके क्लिक करें और सभी लोग इसके लिए एनरोल करवा लें। लिंक आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो फटाफट से जाएं और सभी लोग इसके लिए एनरोल करवा लें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फटाफट से। चलिए, नहीं भाई मैं जिम फिम नहीं जाता। फटाफट से बताइए, नंबर टू दे रखा है, संप्रति अभ्यास और निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश के बीच आयोजित किया जाता है। फटाफट से बताइए कि कौन कौन से देश के बीच ये जो संप्रति अभ्यास है किस किस देश के बीच होता है। यानी पहला आपका भारत तो हो ही जाएगा, भारत और किस पड़ोसी देश के साथ ये जो अभ्यास होता है वो करता है। फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे, देखते हैं सबसे सही उत्तर कौन देगा। सोहम, प्रियंका, सभी लोगों का स्वागत है। फटाफट से आंसर देते चलिए। बहुत बढ़िया, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो देखिए आप सभी को बताएं कि ये आपके जो संयुक्त अभ्यास होते हैं बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं कि कौन सा किसके साथ करवाया जाता है, तो ये सभी आप सभी को याद रखने हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और एग्जाम में आप सभी के लिए रिपीट होते ही रहते हैं। तो भारत का जिन देशों के साथ भी ये मिलिट्री ज्वाइंट एक्सरसाइज वगैरह जो होती रहती हैं वो सभी आप सभी को याद रखनी है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी एक बार इसे रिवीजन जरूर कर लेंगे ताकि आप सभी को ये पूरी याद रहे और आपको दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, शुभम भाई ले लिया, नहीं नहीं आपने मुझे ब्लॉक कर दिया है, ओम किसी को भी ब्लॉक नहीं किया मैंने, तो शुभम ले लिया। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Bangladesh, option number A is the correct answer. तो संप्रति जो अभ्यास करवाया गया वो किया गया है किसके साथ किया गया, बांग्लादेश के साथ किया गया है। साथ ही में मैं आप सभी को कुछ जो एक्सरसाइज की गई है साथ में अभ्यास किए गए हैं उनके नाम आप सभी को बता दे रहा हूँ, सभी लोग नोट कर लीजिएगा ताकि आप सभी को एग्जाम में मदद मिल पाए। पहले संप्रति की तो बात हो गई भारत और बांग्लादेश, दूसरा आपका हो गया मित्र शक्ति, मित्र शक्ति हुआ भारत और श्रीलंका। मैत्री अभ्यास, मैत्री अभ्यास होता है भारत और थाईलैंड। वज्र प्रहार जो होता है वो होता है भारत और अमेरिका के बीच। युद्ध अभ्यास की बात करें तो भारत और अमेरिका के बीच। वहीं पे घूमंतु हाथी, घूमंतु हाथी जो होता है वो होता है भारत और मंगोलिया के बीच। गरुण शक्ति, गरुण शक्ति होता है भारत और इंडोनेशिया। शक्ति अभ्यास होता है भारत और फ्रांस। धर्म संरक्षक होता है भारत और जापान। और सूर्य किरण जो होता है वो होता है भारत और नेपाल। और हैंड हैंड इन हैंड अभ्यास जो होता है वो होता है भारत और चाइना। तो इन देशों के बीच में ये सभी जो बैटल एक्सरसाइज होती हैं, युद्ध अभ्यास जो होते हैं, मिलिट्री अभ्यास वगैरह जो होते हैं, उनका मैंने आप सभी को बता दिया है। तो इस सभी नोट डाउन कर लीजिएगा और सभी का रिवीजन कर लेना ताकि एग्जाम में पूछा जाए तो आप सही उत्तर दे पाएँ।
चलिए राहुल छाया स्वागत है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो देखिए ये जो सूचकांक वाले हैं सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि एग्जाम में आपको कम से कम हर एक हर एक पेपर सेट में आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे। तो जितने बार आपके जो सूचकांक हो, इंडेक्स वाले प्रश्न हो, उन सभी को भाई देख लेना। इंडेक्स वाले आपको 100% एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे आप सभी को बताना है कि 2021 में जारी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक पर भारत का क्या रैंक है। फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे, देखते हैं सबसे सही आंसर यहाँ पे कौन देगा। भारत में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक पर भारत का क्या रैंक है, फटाफट बताइए। 128, 130, 138 और 142। चलिए चलिए इसके बारे में फैक्ट बताऊंगा तो आपको थोड़ा सा जानकर हैरानी होगी। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर दिया। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा 142, यानी option number D is the correct answer. तो आप सभी को बता दें टोटल इस देश में जो देशों को शामिल किया गया था, इस सूचकांक में जो शामिल किया गया था वो किया गया था 180 देशों को। 180 देश में से जो नंबर आता है वो आता है 142वां, यानी आप समझ सकते हैं कि कितनी बुरी स्थिति है कि यहाँ पे जो प्रेस स्वतंत्रता नाम के नाम पे कुछ भी नहीं है। आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। अगर नंबर वन की बात करें कि नंबर वन पे आपकी जो कंट्री आती है वो आती है नॉर्वे। नॉर्वे के बाद अगर मैं बात करूं तो वो आती है आपकी फिनलैंड, और फिनलैंड के बाद आता है आपका डेनमार्क। यानी ये तीन कंट्री हैं जो कि टॉप थ्री में हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं तो आप सभी को बता दें कि अपना कार्य ठीक से करने वाले करने की कोशिश करने वाले पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक देश कहा जाता है भारत को। यानी अगर कोई भी पत्रकार अपने कार्य को ठीक तरीके से करता है तो उसके लिए सबसे खतरनाक देश अगर पूरे विश्व में होगा तो वो कौन सा होगा, भारत, यानी कहा जाता है। हालांकि इसके अकॉर्डिंग जो होगा वो तो आप सभी को पता है कि 180 जिसकी रैंक होगी उसके अकॉर्डिंग वो होगा, लेकिन यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा विनोद, मार्केट में हूँ फिर भी क्लास ले रहा हूँ, भाई घर चले जाओ कोई बात नहीं, बाद में देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने और सूचकांक वाले हैं रट लेना, जितनी याद कर सकते हो उतना याद कर लेना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। आगे दिया गया नंबर फोर दिया गया सेवन लेसन्स फ्रॉम एवरेस्ट एक नई पुस्तक के लेखक कौन है। तो राइटर राइटर भी आप सभी को मिलेंगे मिलेंगे जो पुस्तकों के नाम हैं ये आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे, तो ये भी आप सभी को थोड़े से याद कर लेने कि सेवन लेसन्स फ्रॉम एवरेस्ट एक नई पुस्तक है, तो किसके द्वारा लिखी गई है, option number A, B, C और डी। बहुत बढ़िया, सभी लोग बढ़िया उत्तर दे रहे हैं, वेरी गुड। आंसर सभी दे सभी लोग देते रहिए, तभी आप सभी को जाके पता चलेगा कि कितना आप कर सकते हैं। बहुत बढ़िया, सभी लोग इसी तरीके से आंसर देते रहिए, very good. Seven lessons from Everest एक नई पुस्तक के लेखक कौन है, ऑप्शन ए, बी, सी और डी।
बहुत अच्छे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संतोष मयंक, स्वागत है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? Aditya Gupta, option number B is the correct answer. Option B यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को बता दें कि इनके द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है। तो ये दिल्ली के रहने वाले हैं और ये कौन है? एक पर्वतारोही हैं, पर्वतारोही जो कि पहाड़ों पर चढ़ने वाले हैं। तो इनका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा। आप सभी को बता दें उन्होंने कोविड राहत के लिए अपनी आगामी पुस्तक के माध्यम से एक करोड़ रुपए जुटाने का निर्णय लिया गया था और ये है पहल पहल child rights and you cry के सहयोग से है। यानी क्राई की अगर आप सभी को फुल फॉर्म पूछी जाए तो ये भी आप सभी को याद रखना है। क्राई की अगर फुल फॉर्म हो जाएगी तो हो जाएगी child right you and you, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B is the correct answer. Karishma, Maini स्वागत है, मयंक, सभी लोगों का स्वागत है। अगला बताइए नंबर फाइव यहाँ पे दे रखा है कि निम्नलिखित में से किसे न्यूटन की खोज का श्रेय दिया जाता है। फटाफट से बताइए कि न्यूटन की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है। Option number A, B, C और डी। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत सही आंसर दे रहे हैं। तो इसकी एक ट्रिक है, उस ट्रिक से भी आप इसे याद रख सकते हैं। फटाफट से आंसर दीजिए, बहुत ही बढ़िया करेक्ट आंसर दे रहे हैं। तो तीनों का आप सभी को याद रखना है, जो आपका प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। अब देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? चैडविक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number D is the correct answer. तो चैडविक को चैडविक को इसका श्रेय जाता है। वहीं पे अगर मैं तीनों की बात करूँ तो देखिए किस तरीके से आप याद रख सकते हैं। हो सकता है कि आपके पास और भी बहुत सारी ट्रिक हों, उन्हें भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर और बेटर है तो, लेकिन मैं अपनी आप सभी को बता रहा हूँ पेन यानी प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। वहीं पे इसके साथ ही अगर मैं बात करूँ आरटीसी, तो आप SSC GD वाले कैंडिडेट हैं तो SSC GD वालों की आरटीसी होगी, तो आरटीसी आप सभी को याद रखना है। तो आरटीसी आपकी होगी तो पेन यानी प्रोटॉन आपका किससे हो गया? रदरफोर्ड से। इलेक्ट्रॉन किससे हो गया? थॉम्सन से। वहीं पे अगर न्यूट्रॉन की बात करें तो न्यूट्रॉन किससे हो जाएगा? न्यूटन लिखा हुआ है जो कि आपका न्यूट्रॉन है, माफ़ी चाहूँगा न्यूटन गलत लिखा हुआ था, न्यूट्रॉन है। तो न्यूट्रॉन किससे हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। Option number C is the correct answer. जैसे ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा तो इसका क्या हो जाएगा? चैडविक यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप इसे याद रख सकते हैं। बाकी का और भी आपके पास बहुत सारे जो भी ऑप्शन हो तो उसके तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला दिया गया नंबर सिक्स दिया गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी ये आप सभी से पूछा गया है। उम्मीद करता हूँ कि इसके बारे में सभी लोग सही आंसर देंगे, क्योंकि इसके बारे में मैं काफ़ी डिस्कस करके आप सभी को एकदम बता चुका हूँ। तो देखिए इसमें मैं बात करूँ तो टोटल 25 जितने क्वेश्चंस को ऐड किया गया सभी बहुत ही ज़्यादा बेसिक क्वेश्चंस को ऐड किया गया और उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग बिल्कुल सही सही आंसर देंगे और अच्छे से अच्छा स्कोर करेंगे। यानी अगर बीच का जो डिफरेंस रहेगा थोड़ा बहुत ही डिफरेंस रहेगा।
चलिए, तो यहाँ पे जो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह सौ पिचासी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। Option number C is the correct answer. तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी आंसर दिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को पता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो कहाँ हुई थी, अट्ठारह सौ पिचासी में इसकी स्थापना की गई थी। और वहीं पे आप सभी को बता दें कि ओ ए ओ ह्यूम द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो पहला अधिवेशन हुआ था वो अट्ठारह सौ पिचासी में मुंबई में किया गया था और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी। अट्ठाईस दिसंबर से इकतीस दिसंबर के बीच में इसकी पहली बैठक हुई थी। पहला जो अधिवेशन था वो 28 दिसंबर से 31 दिसंबर के बीच में हुआ था। दूसरे अधिवेशन की बात करूं तो अट्ठारह सौ छियासी में कलकत्ता में आयोजित किया गया था और दादा भाई नौरोजी इसके जो अध्यक्ष रहे थे वो बने थे। ठीक है, चलो अगला देख लेते हैं। अगला दिया गया नंबर सेवन, भारतीय संघ का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो फटाफट से बताना है कि भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु बिंदु आपका कौन सा हो जाएगा। Option number A, B, C और डी। फटाफट बताइए सभी लोग, option number A, B, C, D. भारतीय संघ का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा हो जाएगा? Option number A, option B, option C या ऑप्शन डी। बहुत बढ़िया, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखिए मैंने ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा टफ हो, बहुत ही इजी तरीके से मतलब आप आंसर दे सकते हैं। बस आप सभी को थोड़ा सा दिमाग लगाना, अगर आपने थोड़ा सा भी दिमाग लगाया तो डेफिनेटली आप लोग बिल्कुल सही आंसर दे पाएंगे। तो सभी लोग फटाफट से बताइए, उम्मीद करता हूं कि बिल्कुल सभी लोग एकदम सही आंसर देंगे। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, तो सभी लोगों ने यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर दिया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर क्या हो जाएगा, option number B is the correct answer. Indira point यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जिसने भी इंदिरा पॉइंट आंसर दिया है बिल्कुल सही है। तो इंदिरा पॉइंट को पाइगोल पाइगेमेलियन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है और अट्ठारह सौ पचासी में इसे इसका नाम मिला था। इसका नाम बदलकर पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के सम्मान में रखा गया था। इंदिरा पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ग्रेट निकोबार के पास ये स्थित है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आप सभी को पता है कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। वहीं पे अगर बात करें कन्याकुमारी तक कश्मीर में इंदिरा कॉल से दक्षिण सीमा तक बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर दूर स्थित है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो चलिए सबसे पूर्वी की अगर मैं बात करूं तो सबसे पूर्वी जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में किबिथू आपका सबसे पूर्व में हो जाएगा। वहीं सबसे पश्चिमी अगर मैं बात करूं तो गुजरात के कच्छ क्षेत्र में गुअर मोटा हो जाएगा। सबसे उत्तरी बात करूं तो इंदिरा कॉल हो जाएगा। वहीं पे अगर मैं बात करूं सबसे दक्षिणी तो सबसे दक्षिणी आप सभी को बता ही दिया सबसे दक्षिणी आप सभी का हो जाएगा कन्याकुमारी का केप कमोरिन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आप सभी का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चल लेते हैं। रात की क्लास नौ बजे होगी मेरे भाई, ठीक है, क्योंकि दस बजे काफ़ी लेट हो जाता है, इसलिए अब नौ बजे क्लास होगी। नंबर आठ दे रखा है, झीलों की रानी के नाम से प्रसिद्ध स्तंभकोटा झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फटाफट से बताइए कि भारत में कहाँ पे ये आपकी स्थित है। झीलों की रानी जैसे कहा जाता है समस्त कोटा झील आप सभी को बतानी है। Option number A, B, C और डी। रात की क्लास जो होगी अब नौ से दस होगी, दस से ग्यारह उसका टाइम चेंज कर दिया गया क्योंकि दस से ग्यारह काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाता था, इसी की वजह से जो उसका टाइम है वो चेंज कर दिया, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, सभी लोग बिल्कुल सही आंसर दिया। तो यहाँ पे देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Kerala, option number B is the correct answer. तो जिसने भी ऑप्शन नंबर बी आंसर दिया बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो वहीं पे आप सभी को बता दें कि समस्त कोटा जो आपकी झील है उसे झीलों की रानी के रूप में जाना जाता है। तो कोल्लम में ये स्थित है, केरला से उनतीस किलोमीटर दूर। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, option number B is the correct answer. देखिए गुजरात की अगर मैं बात करूं तो गुजरात में कुछ झीलें हैं जो कि काफ़ी फेमस है, जैसे कंकरिया झील, नल सरोवर, सुरसागर झील और विश्रामपुर झील आप सभी की फेमस हो जाएगी। कर्नाटक की अगर मैं बात करूं तो कर्नाटक की जो हो जाएगी नागवारा झील, लिंगामुदी झील और पीलीकुला झील जो हो जाएगी वो कर्नाटक की हो जाएगी। महाराष्ट्र की बात करूं तो लोनार झील, तानसा झील, भंडारा झील और पैंसेंत झील जो आपकी हो जाएगी वो हो जाएगी कर्नाटक महाराष्ट्र की। अब केरल की बात करूं तो केरल की पोनामदा झील और बेमनाड झील और अकोलम झील और वेल्यानी झील, ये सभी आपकी हो जाएंगी केरला की। आगे चल लेते हैं। चले कोई बात नहीं, अगर नहीं पता तो बस तुक्केबाजी मत करो, फटाफट से सभी लोग बताएंगे कि आपके नंबर नाइन पे दे रखा है सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे कि सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है। जैसे ऑप्शन दे रखा है बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। सभी लोग आंसर देंगे, देखते हैं सबसे सही उत्तर यहाँ पे कौन देगा। बहुत ही बढ़िया, इजी क्वेश्चन है काफ़ी, तो कोई भी आंसर दे सकता है। तो फटाफट से सभी लोग बिल्कुल सही आंसर देंगे। बहुत ही बढ़िया, सभी लोग सही आंसर दे रहे हैं। चलिए वेरी गुड, सभी लोग ऐसे ही आंसर देते चलिए, फटाफट बताइए सभी लोग। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Paschim Bengal. Option number D is the correct answer. West Bengal यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान आपका पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो पार्क यूनेस्को विश्व धरोहर स्थिति जो विश्व धरोहर स्थल होते हैं उसमें आपका सूचीबद्ध किया गया है। तो सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका रॉयल बंगाल टाइगर जो होते हैं उसके लिए ये फेमस है। तो वहीं पे आप सभी को बता दें कि ये काफ़ी बड़ा, सबसे एक बड़ा तटीय मैंग्रोव जो वन होता है उसके लिए भी है। और सबसे बड़ी बात आप सभी को इससे रिलेटेड मैं बता दूं कि सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। तो काफ़ी बार पूछ लिया जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है, तो आप सभी को याद रखना सुंदरबन जो डेल्टा है वो भारत का सबसे बड़ा डेल्टा हो जाएगा। वहीं पर कुछ राष्ट्रीय उद्यानों की बात कर लेते हैं, जैसे कि आपके बिहार के राष्ट्रीय उद्यानों की अगर मैं बात करूं तो बिहार में आपका जो फेमस राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा वो हो जाएगा वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। झारखंड की बात करूं तो झारखंड में आपका बेतवा राष्ट्रीय उद्यान और हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा। उड़ीसा की बात करूं तो उड़ीसा में जो भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा और सिमिली सिमलीपाल जो राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा वो भी आपका उड़ीसा में हो जाएगा। पश्चिम बंगाल की बात करें तो बक्सर टाइगर रिजर्व, गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान और जलदापरा राष्ट्रीय उद्यान और सिंह लीला नेशनल पार्क और नेओरा वैली नेशनल पार्क, ये आप सभी के हो जाएंगे पश्चिम बंगाल से रिलेटेड। तो ये सभी आप सभी को याद रखने, जितने याद रख पाओ। आगे चलते हैं। नंबर दस दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत धारा को मापने के लिए एक उपकरण है। तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे, देखते हैं कि यहाँ पे सही आंसर आप सभी में से कौन देगा। Option number A, B, C और डी। विद्युत धारा को मापने का मीटर यहाँ पे आप सभी से पूछा गया, सभी लोग फटाफट से उत्तर दीजिए, देखते हैं सबसे सही आंसर कौन देगा। विद्युत धारा को मापने के लिए एक उपकरण है, एमीटर और पेंटोनोसीमीटर, वोल्टमीटर या विद्युत मीटर। विचित्र स्वागत है, सभी लोग फटाफट से बताते चलिए। सचिन स्वागत है, फटाफट बताइए कि विद्युत धारा को मापने के लिए कौन सा उपकरण यूज किया जाएगा इनमें से। बहुत अच्छे, बढ़िया, काफी लोग सही आंसर दे रहे हैं। सही आंसर तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A is the correct answer. Ammeter यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, option number A is the correct answer. तो जिसने भी ए आंसर दिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो आप सभी को बता दें कि एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध जो होता है वो सदैव शून्य होता है। ये काफ़ी बार पूछ लिया जाता है कि एक आदर्श प्रति एक आदर्श अमीटर का जो प्रतिरोध होता है वो सदैव कितना होता है, तो आप सभी को याद रखना सदैव कितना रहेगा, शून्य उसका रहता है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं, अगला दिया गया ग्यारहवां, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक पद नहीं है। तो यानी नीचे आप सभी को कुछ पद दिए गए हैं, इनमें से आप सभी को बताना है कि कौन सा ऐसा है जो संवैधानिक पद नहीं है, तो फटाफट से बताइए। चलिए देखते हैं कि कौन आप में से सही आंसर देगा, यानी संविधान में उसकी बात नहीं की गई है। फटाफट बताइए सभी लोग। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, आरबीआई के गवर्नर, महान्यायवादी या एक राज्य का राज्यपाल। तो देखिए अगर आपको एग्जैक्ट ना पता हो तो आप कैसे आंसर दे सकते हैं। आंसर देने का सबसे बढ़िया तरीका है ये है कि आपको नहीं पता कि कौन सा संवैधानिक है, तो लेकिन आपको ये तो पता है कि कौन सा संवैधानिक नहीं है, ये तो आपको नहीं पता, लेकिन ये तो पता है ना कि कौन सा संवैधानिक है, यानी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की बात कॉन्स्टिट्यूशन में की गई है या नहीं की गई, ये आपको देखना है। बिल्कुल की गई है, आप सभी को पता ही है। तो वहीं पे अगर मैं बात करूं आरबीआई के गवर्नर की, तो आरबीआई गवर्नर का नाम कहीं नहीं आपको देखने के लिए मिलेगा, महान्यायवादी का मिल जाएगा और एक राज्य का राज्यपाल भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो सही आंसर क्या हो जाएगा वो हो जाएगा आरबीआई के गवर्नर, क्योंकि ये संवैधानिक पद नहीं है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा option number B is the correct answer. अब देखिए आरबीआई की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो आरबीआई के बारे में आप सभी को बता दें, आरबीआई के बारे में बता दूं, भारतीय रिजर्व बैंक की जो स्थापना की गई थी 1 अप्रैल 1935 को भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार की गई थी। भारतीय रिजर्व एक वैधानिक निकाय है, क्योंकि एक अधिनियम द्वारा स्थापित किया गया है, इसलिए भारतीय रिजर्व बैंक का एक गवर्नर संवैधानिक पद नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, option number B is the correct answer. वहीं पे देखिए संवैधानिक निकाय की अगर मैं बात करूं, जैसे यूपीएससी हो गया संवैधानिक निकाय है, राज्य लोक सेवा आयोग आपके संवैधानिक हो जाएंगे, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, भारत चुनाव आयोग, भारत वित्त आयोग, अनुसूचित जाति आयोग, अनुसूचित जनजाति आयोग, ये सभी आपके कौन से हो जाएंगे, संवैधानिक निकाय आपके हो जाएंगे। आगे चलते हैं, अगला नेक्स्ट यहाँ पे आप सभी को दिया गया है नंबर 12, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो आप सभी को चीजें समझनी है कि इसमें बोला क्या गया है, शब्दों की तरफ थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देना है। अगर आपने बस शब्द को सुना और आंसर दे दिया तो गलत हो जाएगा, लेकिन आप सभी को शब्द को पकड़ना है कि आखिर उसने पूछा क्या है। यहाँ पे पूछा है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है। अब देखिए बहुत सारे लोगों ने इसका जो आंसर दिया है वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दिया है, और कुछ लोगों ने जो आंसर दिया वो दिया है भारत के राष्ट्रपति। तो इन दोनों में से किसी ने आंसर नहीं दिया, यानी राज्यपाल और प्रधानमंत्री। आप सभी को पता ही है कि राज्यपाल और प्रधानमंत्री यहाँ पे नहीं होगा। अब दो चीज़ों की बात आ जाती है कि यहाँ पे इन दोनों में से क्या होगा। चलिए कोई नहीं, सभी लोग बस आंसर दीजिए, फिर मैं आप सभी को बता देता हूँ। चलिए तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को बता दें कि मुख्य न्यायाधीश को जो नियुक्त किया जाता है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, वो किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। अगर राष्ट्रपति के द्वारा ही आप सभी को इसका आंसर देना है, क्योंकि इन सभी की जो नियुक्ति की जाती है वो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है। तो हर उच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश होता है और न्यायाधीश शामिल होंगे जो कि राष्ट्रपति द्वारा ही तय किए जाते हैं और राष्ट्रपति द्वारा ही उनकी नियुक्ति की जाती है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उसी आधार पर राष्ट्रपति द्वारा हटा सकता है, जैसे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटा दिया जाता है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के न्यायाधीश और संबंधित राज्य के राज्यपाल के परामर्श के बाद की जाती है। तो यानी परामर्श उन दोनों का लिया जाता है, लेकिन नियुक्ति जो की जाएगी वो किसके द्वारा की जाएगी, राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। तो राज्य के राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाई जाती है। तो ये भी आप सभी को याद रखना है। और अगर ये अपना इस्तीफा देंगे तो वो किसे देंगे, वो भी राष्ट्रपति को देंगे। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number D is the correct answer. चलिए रश्मि स्वागत है। अगला दिया गया नंबर तेरह यहाँ पे दिया गया, भारत में रेलवे नेटवर्क को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है, यानी यहाँ पे जो भारतीय रेलवे है उसकी जोन की संख्या पूछी गई है कि जो भारतीय रेलवे है उसे टोटल कितने जोन में डिवाइड किया गया। तो सभी लोगों को आंसर देना, एग्जाम में आप सभी से पूछा जा सकता है, काफ़ी बार आप सभी को पूछ लिया जाता है कि ये जोन कहाँ पे है, ये जोन कौन सा सिटी में है, तो वो सभी आप सभी को याद रखना है। बहुत अच्छे, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, कंटिन्यू इसी तरीके से आंसर देते रहिए। बहुत अच्छे, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अट्ठारह zone, option number A is the correct answer. जिसने भी ऑप्शन नंबर ए आंसर दिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, option number A is the correct answer. तो भारत में रेलवे नेटवर्कों को टोटल अट्ठारह जोन में बांटा गया है। और आप सभी को बता दें अगर डिवीजन की बात की जाए तो टोटल आपकी अड़सठ डिवीजन आती है जिसमें आपके अट्ठारह जोन है। तो अट्ठारह जोन देखिए, भारतीय रेलवे नेटवर्क की पूछी जाए तो कितने जोन में है, तो आपका अठारह जोन, अठारह जोन को कितने डिवीजन में बांटा गया है तो ये आप सभी को बता देना। टोटल अड़सठ जोन में आप सभी को बांटा गया है। साउथ कोस्ट रेलवे जोन का सबसे नया जोन है, और तो साउथ कोस्ट रेलवे जोन का जो मुख्यालय है वो क्या हो जाएगा, विशाखापट्टनम आपका सही उत्तर हो जाएगा। काफी बार आप सभी को अब एग्जाम में जो रिपीट हो सकता है वो हो सकता है कि सबसे नया जो जोन बनाया गया साउथ को, साउथ कोस्ट का, तो वो कौन सा बनाया गया है, विशाखापट्टनम, आप सभी को याद रखना है। भारत में जो पहली ट्रेन चली थी वो चली थी मुंबई से थाने के बीच, जो कि चौंतीस किलोमीटर की लंबाई जिन्होंने तय की थी, और डलहौजी के द्वारा सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन को इसकी शुरुआत की गई थी। चलिए आगे चल लेते हैं। अगला दिया गया नंबर फोर्टीन दिया गया है, शरीर में विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, तो which disease is cause due to deficiency of vitamin C in the body. फटाफट से सभी लोग बताएंगे, देखते हैं सबसे सही आंसर यहाँ पे कौन देगा। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग बिल्कुल सही आंसर देंगे, फटाफट बताइए सभी लोग। बहुत बढ़िया, हंड्रेड परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया। मतलब ये वाला क्वेश्चन इतना ज़्यादा इजी हो गया कि मुझे लगता है फिर एग्जाम में इसे पूछा ही नहीं जाना चाहिए। तो देखो कितना भी इजी होने के बाद अभी भी आप बहुत सारे एग्जाम में देखेंगे कि ऐसे क्वेश्चंस आप सभी को मिल जाते हैं कि विटामिन डी से कौन सी, विटामिन डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है, या विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है या विटामिन सी। बेसिक क्वेश्चन है, भले ही सभी को याद हो लेकिन फिर भी एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो आप सभी को कभी ऐसा नहीं सोचना कि ये तो बहुत ज़्यादा ईजी है, कभी एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसे क्या पूछना है, वो कभी भी आपसे कुछ भी पूछ सकता है। आप केवल वहाँ पे आंसर देने के लिए बैठे हो, ना कि इसके लिए कि क्या पूछा जाना चाहिए क्या नहीं पूछा जाना चाहिए। तो आपको तो बस अपनी तैयारी से मतलब है, बाकी का वो कुछ भी पूछे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D is the correct answer. इसका भी आप सभी का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो आप सभी को बता दें कि जितने आपके जो भी खट्टे जो आइटम होते हैं उन सभी में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं, रतौंधी की बात की जाए तो रतौंधी आप सभी का विटामिन ए की कमी से होता है। अगला दिया गया है नंबर फिफ्टीन दिया गया हॉर्नबल हॉर्नबिल उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है। तो देखिए फेस्टिवल के बारे में मैं लगातार आप सभी को बता रहा हूँ कि फेस्टिवल आप सभी को जितने हों याद कर लेना, क्योंकि फेस्टिवल से भी बहुत सारे क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। तो हॉर्नबिल उत्सव जो है फेस्टिवल है कहाँ पे मनाया जाता है, लगातार मैं आप सभी को बताता चल रहा हूँ। बहुत बढ़िया, स्टार्टिंग में काफ़ी बढ़िया रेशियो था, उसके बाद लोगों का डाउन हो रहा है, फटाफट बताइए। बहुत अच्छे, काफ़ी लोग बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर क्या हो जाएगा, नागालैंड। यहाँ पे आप सभी का सही आंसर हो जाएगा। जो हॉर्नबिल महोत्सव आपका मनाया जाता है, उत्सव जो मनाया जाता है वो नागालैंड में मनाया जाता है। तो option number A is the correct answer. तो एक दिसंबर से लेके दस दिसंबर के बीच में नागालैंड में प्रतिवर्ष ये मनाया जाता है। और ये त्यौहार जो आपका होता है वो कोहिमा जिले के अंतर्गत नागा विरासत गांव किसामा के मंच पर नागाओं की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और परंपरा को प्रदर्शित करने के लिए प्रतिवर्ष मनाया जाता है। और इस इस उत्सव में जो नागालैंड की जितनी बार जनजातियां हैं वो सभी जनजातियां इसमें हिस्सा लेती हैं। हॉर्नबिल उत्सव का नाम विश्व स्तर पर सम्मानित पक्षी जो हॉर्नबिल है उसके नाम पर इसे रखा गया है, जिसे राज्य की अधिकांश जनजातियों में लोक कथाओं में प्रदर्शित किया जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए कुछ त्योहार के बारे में मैं आप सभी को बता देता हूँ, जितने और महत्वपूर्ण त्योहार हैं उनके बारे में, तो सभी लोग नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करता हूँ अरुणाचल प्रदेश की। अरुणाचल प्रदेश के जो आपके त्यौहार हो जाएंगे वो हो जाएंगे बूरी बूट, माइको, द्री, पोंगटू, लोसार और मोनपा उत्सव। ये सभी आपके हो जाएंगे अरुणाचल प्रदेश के। देखो हॉर्नबिल जो होता है एक पक्षी का नाम है हॉर्नबिल, ठीक है, उसी के नाम पे इस त्यौहार का नाम रखा गया हॉर्नबिल, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगला जो आप सभी को दिया गया आसाम की बात करूं तो आसाम आप सभी का हो जाएगा अंबुबाची, भोगली, बिहू, बैसागु, देहिंग और पटकई। वहीं पे बात करूं मैं मिजोरम की तो मिजोरम का आपका हो जाएगा चापचरकुट महोत्सव। तो चापचर, ठीक है, चापचर कुट महोत्सव काफ़ी फेमस है, याद रखना मिजोरम का है, आपको एग्जाम में देखने के लिए ये मिल सकता है। नागालैंड का जैसे हॉर्नबिल हो गया आपका और सिक्रेनी हो गया, ये आपके फेमस है। मेघालय की बात करूं तो देखिए मेघालय का नोंगे क्रेम त्योहार, खासी त्योहार और बांग्ला। मणिपुर की बात करूं तो योशांग, पोराग, चवांग कुटी और त्रिपुरा की बात करूं तो खाड़ची पूजा, ये सभी आपके फेमस हैं आपके त्रिपुरा के। अब आगे चल लेते हैं फटाफट से। तो देखिए जितने बताता चल रहा हूँ नोट करते चलोगे तो आगे बढ़िया रहेगा। नंबर 16 दिया गया, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आएगा ही हंड्रेड परसेंट SSC GD में। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है, फटाफट से बताइए। नंबर 16 का देखेंगे कि सबसे सही आंसर यहाँ पे कौन देगा। ऑप्शन नंबर 1, 2, 3 और 4। फटाफट बताइए सभी लोग कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है। चलिए बहुत बढ़िया। भुखमरी की हालत ये दर्शाता है, इस इंडेक्स से पता चलता है कि किस देश में कितने लोग भुखमरी के कारण शिकार हो रहे हैं या भुखमरी की क्या स्थिति है, तो वो सारी चीज़ें इसमें पता चलती है। जिसके बारे में जो भी सारी चीज़ें हैं वो आप सभी को मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे। चलिए तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 101। Option number C is the correct answer. Option C यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक 101 भी है। याद रखना किसी भी हालत में आपको भूलना नहीं है, 101 भी रैंक है। तो प्रेस स्वतंत्रता की जब मैंने बात की थी तो प्रेस स्वतंत्रता का भी आप सभी को याद रखना है, 142वीं उसमें रैंक है। टोटल 180 देशों की प्रेस स्वतंत्रता की बात की गई थी, उसमें से टोटल में जो बात की गई है 142 पे इंडिया की बात आती है, वहीं पे सबसे पहले जो आपका आता है वो नॉर्वे कंट्री आती है। अब देखिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात करूं तो 116 देशों के यहाँ पे करवाया गया था, 116 देशों में जो इसकी रैंक आई है वो 101 आई है। वहीं पे इससे पहले 2020 में जब इसकी जो इंडेक्स ये जारी किया गया था तो टोटल जो कंट्री शामिल की गई थी 107 कंट्रीज में शामिल की गई थी और इंडिया की जो रैंक थी वो कौन सी थी, चौरानवेवीं इंडिया की रैंक थी 2020 में। अभी लेकिन जो वर्तमान में अगर मैं बात करूं तो इंडिया की जो रैंक है वो 101वीं रैंक है, जो कि टोटल 116 कंट्री में से 101 रैंक पे आती है। तो भारत का जीएचआई जो स्कोर है 2000 में जो था 38.8 था, ठीक है। ये जो स्कोर है ये भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है, इसी स्कोर के आधार पर डिसाइड किया जाता है कि कौन सा देश कौन से नंबर पे आता है। तो भारत का जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो था जीएचआई जिसे हम बोल सकते हैं, जीएचआई 2000 में 38.8 था। वहीं पे 2012 और 2021 के बीच अगर घट के बात करें तो कितना आ गया है, लगभग 28 के अप्रॉक्स इसका आ गया, 28.8 से लेके 27.5 तक इसका जीएचआई आ गया, यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स अगर बात करें तो इतने के बीच में आ गया है। वहीं पे चीन, कुवैत और ब्राजील सहित कुल 18 देशों ने पाँच से कम जीएचआई के साथ शीर्ष रैंक साझा की। यानी फर्स्ट रैंक की अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट रैंक पे आपका कौन सा हो जाएगा, चीन। यहाँ पे भुखमरी सबसे कम है, चीन, ठीक है। अब आप समझ सकते हो कि क्या स्थिति है, हम जितना बातें मारते हैं उससे तो बढ़िया स्थिति इन लोगों की है। पाकिस्तान कोई हमसे कम सोचने वाली बात है, बिल्कुल बहुत सारी चीज़ों में सोचने वाली बात है, लेकिन यहाँ पे फर्स्ट बहुत सारी चीज़ें चलती हैं। चाइना सबसे फर्स्ट है क्योंकि जो पाँच से कम, ये जो स्कोर है पाँच से कम के साथ चाइना सबसे फर्स्ट नंबर पे हो जाएगा। चाइना, कुवैत, ब्राज़ील, ठीक है, सहित कुल अट्ठारह देशों ने पाँच से कम जीएचआई उनका रहा है। चलिए अगला दिया गया नंबर सेवनटीन दिया गया, इंडियन प्रीमियर लीग में 6000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने? तो ऐसा कौन सा बल्लेबाज है जिसने 6000 रन अपने पूरे आईपीएल में कर लिए सबसे पहले? तो फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे option number A, B, C और डी। तो फिलहाल आप सभी को पता है फिलहाल क्रिकेट में इंडिया की हालत ख़राब चल रही है, पाकिस्तान से हारने के बाद फिर न्यूजीलैंड से हार गया। तो अभी यहाँ पे आप सभी को बताना है कि आईपीएल में सबसे पहले 6000 रन पूरे करने वाले बल्लेबाज कौन बने? विराट कोहली, पोलार्ड, हर्षल पटेल या एम एस धोनी। बहुत बढ़िया, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं, बहुत ही अच्छे। रात की क्लास जो होगी नौ से दस बजे होगी, तो नौ से दस बजे सभी लोग लाइव आ जाना टाइम से, कोई भी बंदा लेट ना हो, ठीक है, नौ से दस। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही लोगों ने सही आंसर दिया। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, विराट कोहली यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, option number A is the correct answer. तो आप सभी को बता दें कि आरसीबी की तरफ से खेलते हैं, रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की तरफ से खेलते हैं और उन्होंने 6000 रन बनाने वाले पहले ही बल्लेबाज बन गए। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A is the correct answer. वहीं आप सभी को बता दें कि इनके पीछे अगर बात करें तो वो सुरेश रैना है जिनके टोटल चौवन सौ अड़तालीस रन हो चुके हैं। उसके बाद जो बात आती है वो आती है शिखर धवन की जिनके चौवन सौ अट्ठाईस हैं और उसके बाद जो बात आती है वो आती है डेविड वार्नर की। यानी तीन नंबर पे अगर तीन नंबर तक बात करें तो आईपीएल में इंडियन ही तीनों आगे चल रहे हैं। पहले पे विराट कोहली, दूसरे पे सुरेश रैना और तीसरे पे शिखर धवन। चलिए जीके की होगी मेरे भाई, आगे चल लेते हैं। चलो एक और क्वेश्चन आप सभी को थोड़ा सा ले लेते हैं, आप सभी लोग बताइए, देखते हैं कौन आप में से सही आंसर देगा। जो आप सभी का अभी आईपीएल 2021 हुआ था वो किसने जीता था? फटाफट से सभी लोग बताइए कि आईपीएल 2021 का किस खिताब किसने जीता। बहुत बढ़िया, जो 2021 में आप सभी का आईपीएल करवाया गया था वो कौन से नंबर का आईपीएल था? फटाफट सभी लोग आंसर देते चलिए। 2021 में जो आपके आईपीएल हुए वो कौन से नंबर के आईपीएल थे? एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये भी याद रखना, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, तो आप सभी को बता दें 2021 में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, एक मिनट रुको।
चलिए, तो यहाँ पे थोड़ी सी नेटवर्क इश्यू हो गई थी, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, विराट कोहली यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नंबर 17 का सही आंसर हो जाएगा Virat Kohli, option number A is the correct answer. अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं फटाफट से। अगला प्रश्न आप सभी को दिया गया है यहाँ पे, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। 18वां, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का सीमांकन किसके द्वारा किया गया था? सभी लोग फटाफट से बताएंगे भारत और पाकिस्तान के बीच जो बाउंड्री बनाई गई थी वो किसके द्वारा बनाई गई थी? Option number A, B, C और डी। चलिए, उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को, आप सभी को पता ही होगा फटाफट से कि भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी सीमा है जिसका क्या नाम है, तो नाम पूछा जाता है। और वहीं पे यहाँ पे आप सभी से पूछ लिया गया है कि ये सीमांकन किया गया था, किसके द्वारा ये सीमांकन किया गया था। दीपक स्वागत है, सही स्वागत है, विप्सा स्वागत है, प्रमोद, प्रीति सभी लोगों का स्वागत है, रवि, प्रिया, फटाफट से सभी लोग आंसर देते चलिए। मोहिराज, प्रतीक स्वागत है, फटाफट सभी लोग बताइए।
चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग सही आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड। तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, sir Cyril Radcliffe is the correct answer. तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी आंसर दिया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, option number B is the correct answer. तो यहाँ पे आप सभी को पता ही है कि भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा है उसे किस नाम से जाना जाता है, रेडक्लिफ सीमा के नाम से जाना जाता है। और सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के विभाजन के बाद रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा बन गई। तो सीमा का निर्धारण सर साइरिल रेडक्लिफ की अध्यक्षता में सीमा आयोग द्वारा किया गया था। तो वहीं पे इसके बारे में और आप सभी को चीज़ें बता दें, मार्च उन्नीस सौ बयालीस में सर स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में भारत में एक मिशन भेजा गया था जिसे क्रिप्स मिशन के नाम से भी जाना जाता है, तो इसीलिए इनका नाम लिया गया। क्रिप्स मिशन के जो सदस्य थे वो भी आप सभी को याद रखने, स्टेफर्ड क्रिप्स और पैथिक लॉरेंस और ए बी अलेक्जेंडर, ये सभी इसके सदस्य थे। तो लॉर्ड माउंटबेटन की बात करें तो भारत का अंतिम वायसराय था और स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर थे आपका माउंटबेटन। तो ये भी आप सभी को याद रखना है। हाँ जी, चाइना और इंडिया के बीच में मैकमोहन रेखा बनती है और पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में डूरंड रेखा बनती है। आगे चलते हैं, अगला दिया गया नंबर नाइनटीन दिया गया है, भारत संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। तो ड्राफ्टिंग कमेटी के जो अध्यक्ष थे उनके बारे में यहाँ पे पूछा गया है। उम्मीद करता हूँ कि सभी लोग फटाफट से बिल्कुल सही आंसर देंगे। तो फटाफट सभी लोग आंसर बताइए, option number A B C D. Drafting committee जो थी उसके चेयरमैन कौन थे, फटाफट सभी लोग आंसर दीजिए। भारतीय संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, option number A B C और डी। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, बहुत अच्छे, काफी लोगों ने सही आंसर दिया। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, doctor Rajendra Prasad, sorry doctor Bhimrao Ambedkar is the correct answer. Doctor Bhimrao Ambedkar यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आप सभी को बता दें कि इन्होंने टोटल साठ कंट्रियों के जो कॉन्स्टिट्यूशन था उनका अध्ययन किया था, उसी के बाद संविधान बनवाने में इन्होंने हेल्प की थी, तो इसीलिए इनको ड्राफ्टिंग कमेटी का वैसे अध्यक्ष बनाया बनाया गया था और इन्हें संविधान के पिता के रूप में भी जाना जाता है। ये भी आप सभी को याद रखना है, संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि संविधान इन्होंने ही बनाया था, तो किसी व्यक्तिगत मतलब किसी को श्रेय नहीं दिया जा सकता कि किसी ने किसने बनाया था, तो सभी लोगों ने मिलकर बनाया था, लेकिन इन्होंने उसमें बहुत अहम भूमिका निभाई थी, इसीलिए इन्हें जाना जाता है उसके जनक के रूप में। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number B is the correct answer. चलिए आगे चलते हैं, नंबर बीस दे रखा है, गुप्त राज राजवंश का संस्थापक कौन था। हाँ जी, संविधान सभा ने। गुप्त राजवंश का संस्थापक कौन था, फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे, रिपीटेड क्वेश्चन है और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। फटाफट बताइए कि गुप्त राजवंश का संस्थापक कौन था। चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच, या आपका हो जाएगा श्रीगुप्त, कुमारगुप्त। फटाफट आंसर दीजिए। दीपक, धनश्री, बहुत बढ़िया।
उपाध्याय बहुत अच्छे, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड। चलिए वेरी गुड, सभी लोग बढ़िया आंसर दे रहे हैं, कंटिन्यू देते रहिए। तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या आ जाएगा, Srigupta is the correct answer, option number C यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर सी आंसर बताया बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गुप्त साम्राज्य की जो स्थापना की थी वो श्रीगुप्त ने की थी और गुप्त साम्राज्य चौथी शताब्दी ईस्वी के आसपास मगध में उभरा और उत्तरी भारत के बड़े हिस्से को कवर इन्होंने किया था। तो गुप्त काल को लोकप्रिय रूप में भारत के स्वर्ण युग के रूप में भी जाना जाता है। काफी बार आप सभी को पूछ लिया जाता है कि भारत के स्वर्ण युग के रूप में किसे जाना जाता है, तो आप सभी को याद रखना है गुप्त काल को भारत के स्वर्ण युग के रूप में भी इसे जाना जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम का जो राज रहा था वो 320 से 330 के बीच में रहा था। वहीं समुद्रगुप्त की बात करूं तो 330 से 380, चंद्रगुप्त द्वितीय की बात करूं तो 480 से लेकर 415 और कुमारगुप्त की बात करूं तो 415 से लेकर 455 के बीच में इनका शासन रहा था। तो ये भी आप सभी को सारी चीज़ें याद रखनी है। वहीं पर चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में कुछ और चीज़ें बताऊं तो महाराज महाराज धीराज की उपाधि भी इन्हें प्राप्त थी और उनकी विजयों का जो उल्लेख मिलता है वो मिलता है मेहरौली के लौह स्तंभ में इनका जो उल्लेख मिलता है इनकी विजय का, तो ये भी आप सभी को याद रखना है। वहीं पे घटोत्कच की अगर मैं बात करूं तो घटोत्कच जो था वो श्रीगुप्त की मृत्यु के बाद सिंहासन पर बैठा और वो गुप्त राजवंश का दूसरा शासक था। कुमार गुप्त की बात करूं तो कुमार गुप्त ने बिहार की प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी और उन्होंने चंद्रगुप्त द्वितीय को स्थानांतरित किया और 415 से 455 ईस्वी तक शासन किया। तो जितनी और चीज़ें थी इससे संबंधित आप सभी को बता दी हैं। आगे चलते हैं, नंबर 21 आप सभी को दिया गया बृहदेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है। रिपीटेड और बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। देखते हैं कि यहाँ पे कौन बिल्कुल सही आंसर देगा कि बृहदेश्वर के मंदिर कौन से राज्य में स्थित है। फटाफट सभी लोग बताइए, बृहदेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, केरल, तमिलनाडु या Madhya Pradesh? Option number A, B, C और डी। सभी लोग आंसर दीजिए कि बृहदेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है। Option number A Maharashtra, option number B Kerala, option number C Tamil Nadu और ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। सभी लोग सही आंसर देंगे, थोड़ी सी भी अगर कोशिश करोगे तो बिल्कुल सही आंसर दे पाओगे, तुक्केबाजी से बचोगे तो। चलिए बहुत अच्छे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर हो क्या हो जाएगा आपका, तमिलनाडु यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो आपके बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है, तमिलनाडु में आपके स्थित हो जाएंगे। वहीं पे आप सभी को बता दें बृहदेश्वर मंदिर की बात करें जिसे राजा राजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है और ये शिव को समर्पित मंदिर है जो कि तंजावर तमिलनाडु में स्थित है। तो कभी-कभी तंजावर का भी नाम आप सभी को मिल जाता है। तो तंजावर कावेरी नदी के डेल्टा में स्थित है और ये चोल सम्राट राजा राज चोल प्रथम द्वारा 1003 ईस्वी से 1010 ईस्वी के बीच निर्मित मंदिर है। और आप सभी को बता दें कि इसकी अगर शैली की बात की जाए तो इसकी वास्तुकला की जो शैली है वो द्रविड़ शैली है, ये भी आप सभी को याद रखना है। तो 1987 में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में इसे शामिल कर लिया गया था। करेक्ट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा? Option number C is the correct answer. आगे चलते हैं। अगला आप सभी को दिया गया नंबर 22 दिया गया, निम्नलिखित में से किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला श्रेणी में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 जीता? तो फटाफट से सभी लोग बताएंगे option number A, B, C और डी। चलिए पोल गलत हो गई है, पहले बता देता हूं आप सभी को। फटाफट आंसर दीजिए, निम्नलिखित में से किसने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला श्रेणी में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 जीता? आंसर दीजिए सभी लोग। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे देखिए जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Deepika Padukone. Option number C is the correct answer. Option C यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। वहीं पे आप सभी को बता दें कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की अगर मैं बात करूँ, खाली सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात की जाती तो आपका हो जाता कंगना रनौत, यहाँ पे सही आंसर हो जाता। लेकिन यहाँ पे बात की गई है कि अभिनेता महिला श्रेणी में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 जीता, तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option number C Deepika Padukone, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 को 20 फरवरी 2021 को टेलीविजन, फिल्म और संगीत में सर्वश्रेष्ठ सम्मान के लिए घोषित किया गया था। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार सिनेमा के जगत में भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C is the correct answer. सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला के लिए दीपिका पादुकोण छपाक के लिए दिया गया था। वहीं पे आप सभी को बता दें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें तो पुरुष अक्षय कुमार लक्ष्मी के लिए दिया गया था और सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो हो जाएगी वो तानाजी द अनसंग वॉरियर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। भारतीय फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान किसे दिया गया था? वो दिया गया था धर्मेंद्र को। सर्वश्रेष्ठ वेब श्रृंखला जो थी वो थी स्कैम 1992। आगे आप सभी को दिया गया तेईसवां, निम्नलिखित में से किस उपकरण का आविष्कार ग्राहम बेल द्वारा किया गया था? फटाफट से सभी लोग बताएंगे, टेलीफोन, बारूद, टेलीविजन या कंप्यूटर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मुझे लगता है सभी लोग इसका आंसर दे देंगे। फटाफट सभी लोग बताइए ग्राहम बेल के द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? बहुत अच्छा, तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option number A is the correct answer. तो ग्राम बेल ने जो आविष्कार किया था वो किसका किया था, टेलीफोन का यहाँ पे आविष्कार किया था। तो इसलिए जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A is the correct answer. चलिए आगे दिया गया आप सभी को नंबर 24 दिया गया, भारत में गुलाम वंश की स्थापना किसने की। तो फटाफट से सभी लोग बताइए कि भारत में गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी। फटाफट से सभी लोग आंसर दीजिए, option number A, B, C और डी। बहुत अच्छे। तो देखिए यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा जॉन लियर्ड वैगी ने की थी। जॉन लेगी बियर्ड था या जॉन बियर्ड लेगी, कुछ ऐसे करके नाम था। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, Qutubuddin Aibak, option number B यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आप सभी को बता दें कि इसे दास वंश भी कहा जाता है, गुलाम वंश एक ही बात होती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Qutubuddin Aibak is the correct answer. अच्छा पोल क्या मैंने आंसर क्या दे दिया था भाई पोल में, चलो कोई बात नहीं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, 1206 से 1290 के बीच में ये रहा था। तो ये दिल्ली सल्तनत के रूप में शासन करने वाले पहले राजवंशों में था था। तो यहाँ पे सही आंसर आप सभी को पता चली गया होगा, option number B is the correct answer. अगला देख लेते हैं, नेक्स्ट आप सभी को दिया गया, फटाफट से सभी लोग बताइए। चलो भाई हाँ मान लिया गलत हो गई होगी, गलती से दे दिया होगा। 25 बताएंगे, बिहार में बोध गया में पहला महाबोधि मंदिर निम्नलिखित में से किसने बनवाया था। फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए, option number A, B, C और डी। बिहार में बोध गया में पहला महाबोधि मंदिर निम्नलिखित में से किसने बनवाया था? Option number A Chandragupta Maurya, option B Ashoka, option C Kanishka, option D Harshvardhan. फटाफट से सभी लोग आंसर देते चलिए, option number A, B, C और डी। बहुत ही बढ़िया, तो काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Ashoka, option number B is the correct answer. तो ये ये भी यूनेस्को विश्व धरोहर में आपकी शामिल है। तो यहाँ पे अशोक के द्वारा इसे बनवाया गया था। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
तो आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी करंट कर, कमेंट करके और वीडियो को लाइक और शेयर करके सभी लोग ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर आने वाली क्लासेस आप सभी को मिलती रहें। चलिए सभी लोग शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी आपके साथ के जो दोस्त फ्रेंड सर्किल वगैरह में जो भी हों वो सभी लोग आ सकें और ग्रुप में शेयर कर दिया करो ताकि और भी लोग हमारी क्लास से कनेक्ट हो सकें। आप सभी को ऐसे ही आगे और भी अच्छी से अच्छी क्लासेस मिलती रहेंगी, इसके लिए हमें सपोर्ट करें और सभी लोगों के साथ ज़रूर शेयर करते रहें ताकि आप सभी को रेगुलर इस तरीके की क्लास मिलती रहें। साथ ही मैं अब आप सभी को बता दें कि अगर इससे रिलेटेड SSC GD constable से रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट है तो मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपके सभी सवालों के जवाब यहाँ पे आप सभी को दे दूंगा। यहाँ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर लिखें, वहाँ पे आप सभी को कमेंट सेक्शन में आंसर दे दूंगा।